एक दिसम्बर से बुन देल खंड दोरा एक दिसम्बर को विजाईर राथ लेकर जाएंगे अखिलेश बांदा से महोबा विजाईर राथ लेकर जाएंगे अखिलेश दो दिसम्बर को ललित पोर में जन सभा करेंगे अखिलेश तीन दिसम्बर को विजय रत लेकर छासी जाएंगे अखिलेश रास्ते में जगह जगह कारिकरताओं से मिलेंगे अखिलेश अकलेश रादव का एक दिसम्बर से बुन देल खंड दौरा इस वक्ती बड़ी खबर साबने आ रही है एक दिसम्बर को विजय रत लेकर जाएंगे अखिलेश बांदा सिम्मा होगा विजय रत लेकर जाएंगे अखिलेश दो दिसम्बर को ललित्पूर में जन सभा करेंगे आयोजित 3 December को विजएरत लेकर 6 जाएंगे अखिलेश इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है रास्ते पे जोगा जगा कारेकरताओं से भी मिलेंगे अखिलेश अखिलेश यादफ काई 1 December से बुन्देल खंड दोरा 1 December को विजएरत लेकर जाएंगे अखिलेश इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है बांदा से महोबा विजेरत लेकर जाएंगे अखिलेश कारेकरताओं से बात भी करीने चुनावी महाल है और दौरों का दौर जो शुरू हो चुका है एक दिसमबर, दो दिसमबर, तीन दिसमबर विजेरत लेकर जाएंगे अखिलेश जनता के बीच कारेकरताओं से मिलेंगे भी और साथ ही रास्त भी जगजगा कारेकरताओं से मिलने के साथ ही एक दिसमबर को गुंदेल खंड दौरा है अखिलेश का एक दिसम्बर को बिजरत लेकर अखिले शुचाएंगे पिस्तॉल से की गई फारिंग वीडियो वार अलकानपूर से बड़ी ख़बर सामने आ रही है दबंग का बरादियो द्वारा डीजे पे डांस करते हुए फारिंग फारिंग को लेकर मना करना बड़ा भारी गेस हाउ संच्वालक को बड़ा भारी दबंगो ने संच्वालक के साथ की मार दो गालिया देते हुए पैतिस जार रुपए भी छीन लिए पूरी घटना CCTV फुटेज बर क्याद पोलिस को सूचना देने के बाद भी नहीं कोई कार्यवाई गंगा गंच के सुप्रिया गेस्ट हाउस का मामला इस्तौल से की गई फारिंग वीडियो वाइरल का अंपुर से बड़ी खबर साबने आ रही है दबंग अपराधियो द्वारा डीजे पर डांस करते हुए फारिंग फारिंग को लेगर मना करना पड़ा भारी गेस्ट हाउस संचालक को भारी बड़ा बना करना दबंगो ने संचालक के साथ की मार पीट गालिया देते हुए 35,000 रुपए भी छीन लिए पुरी घटना से सिटीवी फोटेज में हुई क्याद कांपुर से एक खबर सामने आ रही है पुलिस को सूचिना देने के बाद भी नहीं कोई कारेवाई गंगा गंश के सुप्रिया गेस्ट हाउस का पूरा बामला बिस्तौल से की गई फारिंग वीडियो वारल कांपुर से एक खबर सामने आ रही है जो आदबंग अप्रादियो द्वारा टीजे पर डांस करते हुए फारिंग की गई है फारिंग को लेकर मना करणा पड़ा भारी गैस हाउस अंचालक को मना करणा भारी पड़ा मार पीच की गई पैसे भी छीन लिए गए इस वक्त ही बड़ी खबर सामने आ रही है कानपुर से गालिया देते हुए पैस ज़ार रुपे चीने गए इस खबर पर मैंस अज़ाद बाचीट के लिए सब बढ़ा ता रिजवान जुड़ चुके है कानपुर से रिजवान क्या है पूरा मामला पूलिस को जब जानकारी दी गए तो पूलिस से क्या कारवाई करी इस मामले में पूलिस का कारवाई की जा रही है बहुत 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 शुक्रा मैंस अज़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इसक बढ़ पर मैंस साथ रिजवान चुड़े थे कानपुर से संबादा था लगनाउस इस वक्त थी पड़ी ख़वर सामने आ रही है कोरोना को लेकर जारी के गए निर्देश नए वेरियंट ओमीक्रोन को लेकर जारी निर्देश यूपी स्वास्त विभाग ने जारी के निर्देश प्रदेश भर के सभी जिलों को निर्देश जारी अपं मोखी सचिव स्वास्त ने जारी के अंदर्देश पॉस्टिव रोक्यो को आईसोलेशन वार्ड पे रखने के निर्देश एर बोर्ड पर अंतराश्चिय आप्रियों के लिए आईसोलेशन फैसलिटी एंटिक्रिटेट कोविट कमांड सेंटर लगतार संपरक रखा जाएगा लखनाव से बड़ी खबर सामने आ रही है कोरोना को लेकर जारी किये गई नए दिशा निर्देश नए वैरियेट ओमिक्रोन को लेकर जारी निर्देश यूपी स्वास्त विभाग ने चारी किये निर्देश प्रदेश भर के सभी चिलों को निर्देश चारी कारमेट्स की दुकान में लगी आग लखिम्पुर्खिरी से बड़ी खबर सामने आ रही है शौट सर्किट से लगी आग गश्त पर निकले चौकी चार्ज ने देखा दुकान से धुआ निकलते देखा तो तोड़ा ताला आदा समान घ्रामीडों के सही योग से चलने से बचाया शौट सर्किट से लगी आग से लाखों का हुआ नुकसान नीम गाउं कोट वाली छेतर की घटना गार्मेंट्स की दुकान में लगी आग इस ख़बर में सब्सक्रादबाचीर के लिए समवदात धीरज जुट चुके लखीमपूर खेरी से धीरज किस तरहां आग लगने की संभाव नर्जेत आई जा रही है पर कपड़े की बड़े बर्माजी की दुपान है जहां पर इती रात जो आग लगी है आग लगे दुदू कर जब दुआ निकल ला तो गस्त पर निकले सिकंद्राबाचीर की इंचाज अप्षे कुमाग की निज़र पड़ी तर तब काली उन्होंने ताला खुलवा करके और ग्रामीडों की मदद से जो काफी काफी कपड़े निकल वा लेकिन फिर भी कम से कम 4-5 लाक रुपए का नुक्सान हुआ है दुपानदार का ग्रामीडों की मदद अगर मदद ने ली गई होती तो साहद मार्केट में काफी आख पहलने के चनकाफी है दीरच कितने कद उकसान बताया जा रहा है करीब अभी पिलाल तो व्यापाजी से बात नहीं हुए लेकिन कम से कम 3-4 लाक रुपए का अनुमान लगाया जा रहा कि बड़ी बड़े दर्शाई है कपड़े के तो लगब त्याल-5 लाक रुपए का नुक्सान तो हुआ ही होगा जो बिलकुल बहुत बहुत शुक्रिया मासा जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए उस खबर पर मायसा समधा तथीरे जुड़ेते लगी होगा प्रिंदवन में लगता है लोग कोरोना पॉसिटिव किल रहे हैं प्रिंदवन में साथ पुदेशी महिला आए एंग पुरुष कोरोना पॉसिटिव आश्रम को कंटिन्मेंट सोन पॉसिटिव किया गया बड़ी खबर सामने आ रही है आश्रम कोरोना के चार मरीज मिलने से हड़ तंब जण्पाथ में अभी तक महिला सबेथ आथ कोरूना पॉसिटिव प्रिंदवन में लगता है लोग कोरोना पॉसिटिव बिल रहे बड़ी खबर सामने आ रही है प्रिणवन में साथ वदेश महिलाए एंपरुश कोरोनमास चॉभ ऑफजद कोड़िभ ही। मत्रा में कज़ंद कोरोना जाखरी में प Tap很多 कोरोना को पारी विभाया से हाभा सेथी बादेश च curvature गमिश्र 9 पर भफजया मैं जा व blueberries हाग año अधिप्रेदेश से अपरित शाद्र को हाईवे पर पाया गया जिन मद अपरित से अपरण कर ले गए थे शाद्र को टावा परेली हाईवे पर फेका और उखबाद से खबर सामदे आरी तर्शीला पदार से सुंगा कर चाद्र का कि आफरण रहागीरों दे पुलिस को दी पुलिस ने चाद्र को सी एच सी राज़पूर में कराया भरती अपरित यूवफ को जिलास बताल नोहिया किया गया रफर जिलास बताल नोहिया में यूवफ का एलान जारी पुलिस मामले की जाज विचिटिंग वर्मखबाद से एक वर सामने आ रही है खाना राज़पूर छेत्र का मामला मतप्रदे से अपरेद चाद्र को हाईवे पर फेका जन्पद बेंड से अफरण कर लाए गए चाद्र पुलिस मामले की जाज में जचिटिंग वर्मखबाद से एक वर्मखबाद से बड़ी ख़बर सामने आ रही है अपरेद यूवफ को जिलास बताल लोहिया किया गिरफर्द पुलिस मामले की जाज में जचिटिंग वर्मखबाद से बड़ी ख़बर सामने आ रही है थाना राजयकूर थाना चेट्र ता मामला पताया जा रहा है माद्यप्रदीश से अपरेद शात्र को हाईवे परफेगा जनपद फिट से अभरड कर दाएगा चाक्र शात्र को इटावा परेल हाईवे परफेगा अशीला पदार से सुखा कर शात्र का खिया अपरण रहागीरों ने पुलिस को की सुचना इसने शात्र को सी एच सी राजय पर दिगराया अपरती हुआ को जिलास पताल लूरिया किया रहे जिलास पताल लूरिया में वह काईदा जारी इस कमरड़ पर मैंसे सदबाचीत के लिए फरुखबाद से समवदाता सुन्दरम जुड़ चुके सुन्दरम कब अपरण किया गया था चात्र का जिसे आप से जनकारी मिल पा रही है चात्र ने बता है कि आज वो सुवए कल सुवए जो बिंड जिला है बहां भूब का रहने वाला है बहां से कोचिंग के लिए जा रहा था तो कुछ यूबकों ने कहा कि एक सामान है उसको ओमनी बैन थी उसमें रखवा दो जैसे ही उस सामान को रखवाने के लिए बढ़ा तो उसको पीछे से कीचिन धक्का मारके पकड़ लिया फिर उसको बताया उसके उद्वारा ये जैनकरी मिली कि उसको कुछ याद नहीं है कि और डॉक्टर परिच्ण में बताया गया उसका नसीला पास सुगाया गया है उसको फिर जब रुसरक के किनारे लोगों ने यहां राजयपूर इटावा बरे लिहाई पड़ा पाया तो पुलिस यहां को सूचना दी और उसके बाद से लोकल जो राजयपूस यच्छी व कुछ जानकारी किस वजह से अपरन किया गया था चात्र का हाँ इस बात की वी कोई पुष्टी नहीं हो पाई है और मतब पेस पुलिस और यहां की फी पुलिस चांच में जुटी हुई है क्या घटना कर रहा है जी बिल्कुल बहुत बहुत वह शुक्रमास से जुड़ने क कि सूचना प्राप्त हुए। सूचना पर टीम गठित कर मारा गया छापा। भारी मात्रा में असलाह वरामत। सभी तरह के असलाहे प्राप्त हुए। पाच अभphone को किया गया गिराफ्ता अवै असलाह फैक्टरी का संचालत। गाओं के सूचना प्राप्त हुए। सूचना पर टीम गठित कर मारा गया छापा। भारी मात्रा में असलाह वरामत किया गया। सभी तरह के असलाहे प्राप्त हुए। पाच अभी युक्तों को किया किया कि रफ्तार अब वैद असलाफ एप्रे का संचालन बड़ी खबर साब दे आ रही है गाउं बिसॉला में चलने की सूचना प्राप्त हुई है वैद असलाफ की फाक्त सूचना पार्टी गढ़ित कर छापा मारा किया भारी मात्रा में असलाह परामत किया गया चलती गाड़ी में अचानक लगी आग राइबरेली से बड़ी खबर सामने आ रही है आग लगने से मच्छी अफरात अफरी आग ने नहीं पकड़ा विक्राल रूप ड्रमों के पानी से आग पर पाया गया काप राइबरेली से खबर सामने आ रही है हर्चन पूर्थाना छेत्र के कजबे के चौराहे का मामना बताया जा रहा है चलती गाड़ी में अचानक लगी आग राइबरेली से ये बड़ी खबर आग लगने से मच्छी अफरात अफरी आग ने नहीं पकड़ा विक्राल रूँ ड्रमों के पानी से आग पर पाया गया काप हर्चन पूर्थाना छेत्र के कजबे के चौराहे की करना चलती गाड़ी में अचानक लगी आग इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है आग लगने से मच्छी अफरात अफरी आग ने नहीं लिया विक्राल रूँ ड्रमों के पानी से आग पर पाया गया काप चलती गाड़ी में अचानक लगी आग आग लगने से मची अफरा तौफरी आग ने नहीं लिया विक्राल रूप ट्रमों के पानी से पाया गया आग पन्दाव इसके देख सकते हैं किस तरह से चलती गाड़ी में आग लग गई इसके बाद लोग भागते हुए नजार आए इसको बड़ पे मैंसाद बाचिन के ले समदाता ओम शंकर जुड़ चुके राइब अरेली से ओम शंकर किस तरह गाड़ी में आग लग गई जी तो क्या वजह का पता चल पाया है कि गाड़ी मैसी क्या खरावी हुई थी जिसकी वज़े से आग लग गई प्रसम रस्ट्रेया जो है वो साथ साज की कमामरा समझ में आ रहा है जी तो कि गारी जीरे जीरे चल ले इसकी कश्मे में मागरिक करके 27 लाख पहली यह थे लूट जोइडा से इस वक्त की बड़ी खबर सामझा रही है चाज नाइजीरियन नागरिक गई लिली सिक्या गयर गिरफतार। महीला सिकी थी धोका धड़ी। धोका धड़ी करके 27 लाक रूपए लिये थे लूट। कि अश्लाग रुपे लूचे थे यहार रुकेंगे एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हासिर होंगे